हेलो गाईज, वेलकम तो माई यूटूब चैनल नौलेज अड़ा तो आज के वीडियो में हम दो टॉपिक को एक साथ कवर करने जा रहे हैं पहला तो ये सबसे पहला तो हम लाटीमर डाग्राम के बारे में समझेंगे कि लाटीमर डाग्राम जो है वो क्या होता है ये दोनों टॉपिक जो है वो आसकता है बहुत बार एकजाम में पूछे भी जा चुके हैं ये दोनों टॉपिक एक दूसरे से अदो है रिलेटेड है इसलिए दोनों को मैं आप लोगों को एक साथ बता रही हूं और काफी, सौट टाइप टाइप से कोस्टन है, इसलिए दोनों को मैं आज आप लोगों को एक साथ कवर करूंगी तो चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम लेटीमर डाइग्राम देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को डाइग्राम एक आरेक सो हो रहा है, इसे ही हम लेटीमर आरेक या फी लेटीमर डाइग्राम जो है वो कहते हैं अब इस डाइग्राम में हमें क्या क्या चीज़े देखना है, उसी चीज़ को हम देखेंगे यहाँ पे आप लोगों को जो है वो element सो हो रहा है और उस element का विभिन ओक्सिकरण अवस्था में जो है वो इसे जो है दर्साया गया है मतलब कहने का मतलब है जैसे कि यहाँ पे element है तो उसके अलग-अलग oxidation number के according जो है वो यहाँ पे element इसका जो है वो लिया गया है सबसे पहले अगर हम बात करें Cu2 प्लस गी तो इसका जो oxidation state होता है यह oxygen संख्या होता है वो प्लस 2 होता है क्योंकि सभाविक सी बात है कि यहाँ पे अगर 2 प्लस लगा हुआ है तो oxygen संख्या इसका जो है वो प्लस 2 ही होगा यहां पे अगर हम बात करें Cu plus का तो यहां पे केवल plus लगा हुआ है कोई भी यहां पे number नहीं लिखा हुआ है तो इसका मतलब होता है इसका जो oxygen current संख्या है वो plus 1 है मतलब जो भी आपका oxidation number है वो plus 1 है अगर हम यह वाले element की बात करें तो यहां पर आप देख रहे हो कोई भी चार्ज यहां पर प्रिजेंट नहीं है तो इसका जो oxidation state होता है वो 0 होता है तो यहां पर आप लोगों ने एक चीज देखा कि हम लोगों ने इसे oxidation number के according जो है वो इसे arrange किया हुआ है कहने का मतलब है कि सबसे पहले जैसे की plus 2 है then plus 1 है उसके बाद 0 है मतलब एक क्रम के नुसार हम लोगों ने जो है वो इसे arrange किया हुआ है यही होता है आपका लेटीमर डाइग्राम लेटीमर डाइग्राम वो डाइग्राम होता है जिसमें किसी तत्व की लेटीमर डाइग्राम होता है और लेटीमर डाइग्राम में एक तीज आप लोगों को और देखना है कि यहां पे हम potential data भी लिखते हैं जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो Cu2 plus और Cu plus के बीच में हम लोगों ने यहां पे potential data हुआ है data लिखा हुआ है जो की volt में जो है वो present है और इन दोनों के भी जो आपका potential data होगा वो 0.159 volt जो है वो होगा तो अगर exam में इस तैप से question आते हैं तो यह जो आपका volt है जो भी आपका potential data है वो आप लोगों को वहां पे question में दिया होगा तो question में आप लोगों को दिया होगा उसे ही आप लोगों यहां पे note करना है यहां पे घबराने वाली बात नहीं है कि हम इतने सारे element का potential data जो है वो कैसे याद करेंगे तो इसमें जो भी अगर आप लोगों को इस से related question अगर exam में पूछा भी जाएगा तो यह जो data है आप लोगों को दिया रहेगा लेकिन हाँ यह जो आप लोगों को oxidation state है वो आप लोगों को नहीं दिया रहेगा उसे आप लोगों को जो है वो arrange करना है मतलब बढ़ते से घर्टे करा में मतलब पहले जादा वाले को जिसका oxidation state जो है वो जादा रहेगा उसको हमें पहले रखना है यहां तक आप लोगों को clear हुआ यहां पर हमें दो potential data जो है वो so हो रहा है सबसे पहले तो यह 0.159 volt जो इन दोनों के बीच का है और अगर हम बात करें cu प्लस और cu का तो इन दोनों के बीच का 0.52 volt यहां पर लिखा गया है लेकिन अब हमें निकालना है e0 3 का value यह e0 1 हो गया e0 2 हो गया अब हमें e0 3 का value नि देकर के cu तक का मतलब अभी तक तो हम लोगों ने इन दोनों के बीच का देखा इन दोनों के बीच का देखा लेकिन अब हमें क्या करना है इन मतलब cu 2 प्लस से देकर के cu तक का जो हमें जो भी इलेक्टोड potential data है e0 है उसका value जो हमें ग्याद करना है तो इसके लिए कुछ formula हमें यहां पर लिखना होगा तो इतना आप लोगों को समझा है कि Latimer diagram क्या होता है आगे मैं आप लोगों को इसका definition भी बता दूंगी बहुत ही easy है Latimer diagram में हम Oxidation state के a recording element को arrange करते हैं यहां पर potential data भी लिखा होता है यह जो पूरा आपका diagram बनता है यह जो आपका पूरा एक R1 बनता है उससे ही हम Latimer R1 जो है वो कहते हैं तो चलिए हम हम इसे जो है वो solve करते हैं हमें e03 का value जो है वो निकालना है मतलब इतने के equal जो है वो क्या होगा इस जानते हो तो इस यूनिट का पहला नौट साप जरूर देखिए बेसी सेकंड डियर इन और्गनिक केमिस्ट्री के प्ले लिस्ट में जाकर के वीडियो सारे लाइन से देखो गे तो आप लोगों को अच्छे से जो है वो समझ में आएगा तो चलिए सबसे पहले हम देखते कर देखिए कि CO2 ौड अगर हम इसे 2 इलक्ट्रों डोनेट कर देते तो यह आपका CU बन जाएगा यहां तर आप लोगों को clear हुआ, पहला आप लोगों को यह लिखना है, अब यह E0 का value जो है वो हमें निकालना है second reaction यहां पे क्या हो रहा है, यह वाला reaction हम देख लेते हैं, Cu2 plus से Cu plus बन रहा है मतलब यहां पे आप कितने electron को add किये हो, तब यह Cu plus बन रहा है यहां पे पहले आपका क्या था, Cu2 plus था, अगर हम लोग इसमें, एक electron इसको डे देते हैं, एक electron को donate कर देते हैं, तो यह E0 को बन जाएगा तो इसे हम जो है वो इस प्रकाय से लिख देंगे Cu2 plus plus E minus और ये आपका बन गया Cu plus तो इसका जो भी आपका Electro Potential Data वो कितना है आपका 0.159 V इसे जो है वो हम यहाँ पे लिख देंगे ये जो आप रोगों का value है ना इसे हम जो है यहाँ पे लिख देंगे तो इसका Oxidation State जो है वो जिरो हो जाएगा मतलब यहाँ से जो भी चार्ज है वो यहाँ से खर्दम हो जाएगा तो E2 not की value क्या है इसे हम लोगोंने E1 माना हुआ है इसे हम लोगोंने E2 माना हुआ है तो इसका value क्या है आपका 0.520 V दोनों का प्लस π्लस में है अब हमें क्या कर नह cuma जोड़ देना है हम जो है वो इसे जो है जो है वो जोड़देंगे सबसे पहले तो यह आपका Cu ऐश्या का का कट कर देंगे क्योंकि objetivo क्योंने E2 कि क्टा क्या मुदयदेंगे आपका Cum2शका बचा है तो यहां पे हम 2 electron करके लिख देंगे और यहां पे केवाला आपका Cu बज गया यह Cu 2 प्लस और Cu प्लस दो जो है वो कुट हो गया है तो इतना आपको जो है वो यहां पे लिख देना है अब आपको क्या करना है E03 का value जो है वो निकालना है मतलब यह वाला value आपको निकालना है आपके पास क्या क्या है E01 है और E02 है अब इन दोनों के base पे आपको E03 का value निकालना है तो इसके लिए बहुत ही easy formula हम यहाँ पे देखेंगे यह वाला formula आपको यहाँ पे लगाना है N1 E1 प्लस N2 E2 अपॉन N3 तो चलिए हम formula में जो भी value है उसे लगाते है तो N1 के जड़ा हम क्या लिखेंगे कितना electron हम जो है वो add कर रहा है तो E1 में देख लेते हैं कितना electron add कर रहा है 1 तो यहाँ पे 1 लिख देंगे into E01 का value कितना है 0.159 यह हम लिख देंगे N2 में कितना electron दे रहा है 1 electron तो यहाँ पे भी 1 लिख देंगे into क्या कर देंगे 이게 2 का value यहाँ लिख देंगे upon N3 N3 वाला है यह वाला है N3 में कितना electron दे रहा है 2 electron यहाँ तो यहाँ पे 2 कर दोगे N3 के लगा जो है वो 2 कर दोगे अब इसे आप solve करिए, पहले तो आप इसे 1 1 से multiply कर दीजे, then उसके बाद इसको add कर दीजे, उसके बाद आपको 2 से इसको upon करना है, तो 0.679 upon 2 आएगा, तो इसका answer जो है आपका 0.339 आएगा, बतलब यह आप 0.34 भी इसे जो है वो लिख सकते हो, तो यही है आपका E03 का value, तो यहाँ पे जो मैंने question mark लगाया हुआ है, तो यहाँ पे आप जो भी value आया है 0.34, इसे जो है वो यहाँ पे लिख सकते हो, तो यह तो आपको question number 1 हो गया, कहने का मतलब है कि इस टाइप से question exam में आते हैं, तो आप लोगों को कुछ-कुछ formula याद होना चाहिए, ताकि आप इसे जो है वो solve कर सको, और यही है आपका Latimer Diagram, लास्ट में मैं आप लोगों को इसका definition बता देती हूँ, उसके बाद हम जल्दी से fast direct, जो है वो start करेंगी, complete होता है आपका Latimer Diagram, तो जो भी definition आप स्क्रीन से ओटेना चाहते हो तो ले सकते हो, बहुत इजी है किसी तत्व की विभिन ऑक्सिक्रण वस्थाओं को बाए से दाई, मतलब left से right oxidation state के घटते करम में, मतलब कम होते जाएगा oxidation state, उस करम में हम हम जो है वो इसे arrange करना है, और उसका जो भी mana cup chain विभाव है, मतलब वही जो potential data है, उसके साथ जो है वो R1 के रूप में प्रस्तूती करन को Latimer R1 कहते है, मतलब oxidation state को हम बढ़ते से घटे करम में लिखेंगे और उसमें जो है वो जो भी आपका potential data है उसको जो है वो आप add कर दोगे, तो यह जो आपका एक R1 बनता है, उसे हम Latimer R1 कहते हैं, काफी easy है, तो केवल यही नहीं है, बहुत सारी example जो है वो आप लोगों को बुक में जो है वो मिलेगा, तो चलिए अब हम जो है वो दूसरा topic स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है Fast R1 तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को Fast R1 बनाना जो है वो बताऊंगी कि कैसे कैसे value को आपको रखना है, और देखी यहां पर Latimer diagram के help से ही हम Fast R1 बताएंगे, इसलिए मैं आप लोगों को Latimer diagram और Fast R1 बताएंगे ताकि आप लोग को कोई भी confusion यहां पे ना हो, सब चीज आप लोगों को पता रहें, आप बूलो मत, तो पहले तो मैं आप लोगों को यह Fast R1 diagram जो भी है इसे बताना सिखाऊंगे, उसके बाद हम इसका notes भी देखेंगे क्योंकि एक्जाम में अगर Fast diagram आता है तो केवाल आप diagram नहीं बना सकते, लेटीमर diagram में तो चल जागा क्योंकि उसमें theory type से कुछ भी आपको याद करने लाइक नहीं है, केवाल उसका definition ही है, लेकिन अगर Fast diagram आता है एक्जाम में तो आप लोगों को इसका notes भी जो है वो लिखना होगा, तो इसका notes के लिए भी वीडियो को last तक जरूर देखे, notes very important है, केवाल diagram समझने से कुछ नहीं होगा, notes भी आप लोगों को लिखना होगा, तो चलिए यह start करते हैं, तो यह क्या है, Fast टारिक क्या है, कौन से scientist नहीं से बनाया है, इसका मतलब क्या है, वो तो मैं ऐसे आप लोगों को notes से बताऊंगी, पहले ही आप diagram बनाना सीख जाओ, उसके बाद हम जो भी चीजे हैं उसे जो है वो हम देखते रहेंगे, यहां पे सबसे पहले तो हम जो example आज लिए है, Fast टारिक बनाने के लिए, उसके लिए हम लोगों ने O2, H2O2 और H2O हम लोगों ने जो है वो लिया हुआ है, मतलब यहां पे oxygen के लिए हम जो है वो Fast टारिक बनाएंगे, यहां पे question आता है, कोई भी element आपको पूछा जा सकता है, जैसे कि oxygen के लिए Fast टारिक बनाएं, आक्सीजन के लिए आपको Fast टारिक बनाना है, कभी nitrogen के लिए पूछ सकते हैं, कभी manganese के लिए पूछ सकते हैं, तो मैंने आप लोगों को यहां पे जो एक्जामपल लिया है, वो Oxygen लिया है, Oxygen से रिलेटेड यहां पे हम Fast टारिक बनाएंगे, तो Oxygen हम लोगों ने लिया हुआ है, O2, H2O2, और H2O, यह तो सबसे पहले हम Oxygen के लिए लेटेमर डाइग्राम है, जो कि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, तो लेटेमर डाइग्राम है, तो इसे हम लोगों ने इसके Oxidation State के अरेंज किया हुआ है कैसे, O2 का जो Oxygen संख्या Oxidation Number होता है वह 0 होता है, यहां पर आप देख रहे हैं, कोई भी आप लोगों को चार्ज भी फ्रिजेन नहीं है, इसका Oxidation State हो 0 है, H2O2 का अगर हम बात करें, तो इसकी Oxidation State हो-1 होता है, यहां पर हम देख रहे हैं, इसे हम लोगों ने घटते क्रम में लिया हुआ है, मतलब पहले जादा, दन उसके बाद कम, दन उसके बाद सबसे कम, तो इसके Codding जो हम यहां पर, जो भी हमारे पास elements है, जो भी यहां पर molecule है, उसे हम लोगों ने इसे प्रकास से arrange किया हुआ है, और इसके बीज बीज में यहां पर potential data भी लिखा हुआ है, मतलब जो भी E0 का आपका value है, उसे भी हम लोगों ने इसके बीज बीज में लिखा हुआ है, 0.70, 0.76, और इसका जो E03 का value है, वह भी यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर कुछ भी आपको Latimer Diagram का solve करने की जर्वत नहीं है, सारा चीज यहां पर लिखा हुआ है, अब हमें इसका Fast Diagram बनाना है, यह इतना आप लोगों को समझ आ गया, Latimer Diagram Oxygen का आप लोगों को समझ आ गया, अब Fast Diagram में क्या करना है, दो चीज को हमें यहां पर लिखना है, दो चीज से Related यहां पर आपको graph बनाना है, पहला तो आपको Oxidation Number, दूसरा आपका Ne0 का value लिखना है, अब यह Ne0 क्या होता है, वह भी मैं आप लोगों को आगे बताऊंगी, तो जो भी हमारा Ne0 रहेगा, और जो भी हम जो भी element लिए हैं उसका Oxidation Number रहेगा, उन दोनों के बीच में जो है वह हमको यह diagram, जो भी R1 जो है वह इससे हमें जो है वह बनाना है, चलिए हम देखते हैं, सबसे पहले तो हमें Ne0 का value जो भी है, इसे हमें जो है वह निकालना होगा, उसके बाद हम यहां पर देखेंगे, तो सबसे पहला element आपका है O2, तो इसका जो Oxidation Number है जो से पता है आपको 0 है, E0 का value भी आपका 0 है, इसका तो 0 ही होगा ना, हाला कि यहां से यहां तक का 0.70 है, लेकिन अगर O2 की बात करें, तो E0 का value आपका 0 ही हाएगा, तो अब देखते है N E0, तो N E0 कैसे निकालते हैं, इन दोनों को आपको multiply करना है, N का value और E0 का value, दोनों का value का आपको multiply करना है, उसके बाद जो भी value आएगा, वो आपका N E0 का value जो है वो रहेगा, इतना clear हुआ, यह तो हुआ oxygen का, अब हम H2O2 का देखते हैं, तो H2O2 का जो oxidation number है वो minus 1 है, E0 का value जो है वो यह वाला है, 0.70V, यहां पे हम लिग देते हैं, अब N E0 का value निकालना है, N E0 मतलब यहां पे देख रहे हुआ यह N, और यह E, तो N E, मतलब N into E0, तो दोनों को into करना है, तो N E0 का value निकल जाएगा, दोनों का आप into कर दीजे तो इसका answer जो है, वो minus में आएगा, minus 0.70V, अब हमारा दूसरा वो क्या है, H2O, H2O का जो भी oxidation number का है, minus 2, E0 का value यहां पे दिया ही हुआ है, plus 1.76V, और इसका जो N E0 का value जो है, वो आपका दोनों को multiply कर दीजे, गुडा कर दीजे दोनों को, तो यह आपका answer जाएगा, minus 2.46, यहां तक आपको clear हुआ, मिल आपको N E0 का value, आपको oxidation number भी मिल गया, अब फ्रास डाइग्राम में क्या होता है, यह जो आपको oxidation number है, और यह जो आपका N E0 का value है, दोनों को आपको R1 बनाना है, दोनों को diagram में एड करना है, अब देखे, जो भी हमारा oxidation number रहेगा, इसे हम बढ़ते क्रम में लिखेंगे, बढ़ते क्रम में मतलब समझ रहे हो ना, minus 2, minus 1, then 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ऐसा, और यह जो N E0 रहेगा, उसे भी हम बढ़ते क्रम में लिखेंगे, बढ़ते क्रम में लिखेंगे, मतलब देखें यहां पर, minus 2 कि इसका oxidation number H2O का, H2O का oxidation number कितना है, minus 2 और इसका any not का value कितना है, minus 2, 0.46, तो यह आप इसे average minus 2 माल लिजिए, तो minus 2 और minus 2, तो minus 2 और minus 2 के बीच में आप यहां पर एक dot बना दीजिए, minus 2 इसका oxidation number है, और minus 2 इसका any not का value है, तो यहां पर आप गोल राउंड कर सकते हो, पॉइंट कर सकते हो, यह आपका है H2O है, यहां तक layer हुआ, अब H2O2 का oxidation number कितना है, minus 1 है, और any not का value कितना है, minus 0.7, तो something यहां पर आएगा यह, और यह आपका minus 1, तो यहां पर आपन नौट कर दिए, oxygen की value कितना है, O2 का value तो सब 00 है, तो इसे हम 00 के बीच में लिख देंगे, मतलब यह 0 और यह 0 के बीच में ऐसा कर देंगे, और सब को एक साथ जो है वो जोड देंगे, तो बन गया आपका FAST R1, FAST R1 क्या होता है, Oxidation number और एनी के बीच जो भी आपका R1 बनता है, वही आपका FAST diagram होता है, लेकिन इसका notes भी आप लोगों को लिखना जरूरी है, तो चलिए हम देखते हैं कौन से scientist ने इसे जो है वो discovery किया हुआ था, क्या है FAST diagram, सब चीज को हम यहां पे notes में देखेंगे, तो FAST सब्द की रचना मुक्त उर्जा ऑक्सी करणवस था, मतलब free energy oxidation state से हुई है, अगर हम इस FAST को अगर हम तोड़ दे F, R, O, H, T, तो F का मतलब क्या होता है? Free energy, O का मतलब क्या होता है? Oxidation, और H, T का मतलब क्या होता है? State, क्लियर हुआ आप लोगों को इसका मतलब second point, इसे worth ने प्रश्टूत किया था, इसलिए इसे worth इसे fast worth डाइग्राम भी कहते है, अब यह जो worth नाम के जो scientist थे, अगर इस English में इसे पढ़ोगे तो Epsworth जो है आप इसे पढ़ सकते हो, लेकिन इसका नाम जो है वो Hindi में worth करके जो है वो लिखा हुआ है, तो आप जो भी इस जैसा भी पढ़ना चाहो तो इसे fast worth डाइग्राम भी कहते है, second नाम इसका यही है, फास्ट आरेक में किसी particular species की oxygen वस्थाओं के बारे में बताया जाता है, किसी भी element कितना stable है, कितना unstable है, इसके बारे में भी इस डाइग्राम में बता सकते हैं, और माना इस species X की oxidation state जो है वो N है, तो यह सब चीद जो भी आप लोग अपने notes में add कर देना थोड़ा सा बताने के लिए, जैसे कि XN में अगर हम एक N जो है वो इसमें add कर देते हैं, N मतलब होता है number, यहां पे कितना electron है वो आप लोगों को नहीं पता है, तो इसको oxidation number जो है वो 0 हो जाएगा, कहने का मतलब है कि अगर यहां पे Cu plus 2 है, अगर यह plus 2 को आपको हटाना है, अगर इसको oxidation state जो है वो 2 है अभी, अगर इसको आपको 0 करना है, तो क्या करोगे 2 electron ही add कर दोगे तो यह जो है वो 0 हो जाएगा, अगर N E not equal अगर हम देखे, क्या होता है N E not तो इसका equal minus delta G upon F, तो यह सब जो है वो आपको notes में लिखने के लिए है, में आपका वही diagram है, यह सब चीज को भी आप diagram बनाने के बाद जो है वो लिख सकते हो, आपको अच्छे marks जो है वो मिल जाएंगे, तो I hope you guys, आज का topic आप लोगों के लिए helpful रहा होगा, और इससे related जो भी आपका topic है, कुछ-कुछ topic और बचा है इस unit से, वो भी मैं जो है वो जल्द ही cover करने की कोशिस करूंगी, तो thank you so much guys for watching this video, and channel को like से और subscribe भी जरूर करें, and thank you so much.